दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों इस वीडियो में national means cum merit scholarship exam 2023 के लिए विज्ञान का riyal paper सॉल्व करेंगे। प्यारे बच्चों, आप सभी की परीक्षाएँ नज़दीक हैं और इधर से हम सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को पढ़ने जा रहे हैं, तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए जरूर देखिएगा। और ये प्रश्न पत्र हमने लिया है Rajasthan NMMS exam 2019 की परीक्षा से, जो कि 19 नवंबर को होने जा रही परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आप सभी लोग लास्ट तक बिना स्किप किए वीडियो को ज़रूर देखें। कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं लास्ट में आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। आइए शुरू करते हैं। तो विज्ञान का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से प्राकृतिक खाद है। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर आता है तो आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में लिखते हुए चलें। फर्स्ट ऑप्शन है urea, potash, vermi compost, super phosphate. तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन वर्मी कंपोस्ट। ये प्राकृतिक खाद होती है। बाकी यूरिया, पोटाश, सुपर फास्फेट ये सभी रासायनिक खादें दी गई हैं। दूसरा प्रश्न है, जीव जंतु एवं पेड़ पौधों की ऐसी प्रजातियां जिनका कोई भी प्रतिनिधि वर्तमान में जीवित नहीं है कहलाती है। संकटापन्न, विलुप्त, प्राकृतिक आवासों में विलुप्त या विशेष क्षेत्रीय। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा विलुप्त प्रजातियां कहलाती हैं जिनका कोई भी प्रतिनिधि वर्तमान में पर्यावरण के अंतर्गत उपलब्ध नहीं होता। तो सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। प्रश्न संख्या तीन, प्रदर्शित पादप चित्र में अलैंगिक प्रजनन का कौन सा प्रकार पाया जाता है? अब इसमें देखेंगे ये आपका एक जीव है और इसमें दिखाया गया है कि इसके दो भाग हो गए। तो इस क्रिया में कौन सा प्रजनन हो रहा है? विखंडन, मुकुलन, बीजाणु निर्माण, कायिक प्रवर्धन। तो इसमें बच्चों सही आंसर है विखंडन, यानी फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पर एक जीव दिखाया गया है, इसके दो भाग हो गए, मतलब विखंडित हो गया। प्रश्न संख्या चार है, रुधिर का लगभग कितना प्रतिशत भाग रुधिर कणिकाओं से बना होता है? नब्बे प्रतिशत, सत्तर परसेंट, साठ परसेंट या चालीस परसेंट। तो रुधिर कणिकाओं का भाग अगर देखा जाए तो चालीस परसेंट आपका फोर्थ ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर, सर्दी जुकाम का संचरण करने वाला वायरस है। Varicella zoster, rhino virus, polio virus या ह्यूमन इम्यूनो वायरस। तो इसमें बच्चों आपका राइट आंसर सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा, राइनो वायरस के कारण सर्दी जुकाम होता है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, पादपों में जल का परिवहन होता है जाइलम के द्वारा, फ्लोएम के द्वारा, रंध्रों द्वारा या पत्तियों द्वारा। तो पादपों में जल का परिवहन जाइलम के द्वारा होता है, फर्स्ट ऑप्शन सही है। और फ्लोएम के द्वारा बना हुआ भोजन पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सात नंबर, प्रतिवर्ष पाँच जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस, यानी सेकंड ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। आठ नंबर क्वेश्चन है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी। स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है, इसमें थर्ड ऑप्शन आपका सही है। विटामिन ए से रतौंधी रोग होता है, विटामिन बी से बेरी बेरी रोग होता है और विटामिन डी से सूखा या रिकेट्स रोग हो जाता है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अंग की भीतरी सतह पर रसांकुर पाए जाते हैं? आमाशय, क्षुद्रांत, बृहदांत्र, अग्न्याशय। सेकेंड ऑप्शन बच्चों सही है, क्षुद्रांत पाए जाते हैं, यानी क्षुद्रांत जो है छोटी जो आंत होती है उसमें रसांकुर पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन्स हमारे रुधिर में कैल्शियम के स्तर को नियंत्रित करता है? तो इसमें बच्चों आपका राइट आंसर फर्स्ट ऑप्शन है पैराथायराइड हार्मोन, इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन सही है। बारह नंबर क्वेश्चन है, मछलियों में पानी में तैरने या गति करने के लिए कौन से अंग सहायता करते हैं? गलफड़े, सल्क, फिन्स या फुफ्फुस। तो तैरने की अगर बात करेगा या गति करने की बात करेगा तो इसके लिए फिन्स होते हैं, थर्ड ऑप्शन आपका सही है। और सांस लेने की बात करेगा तो गलफड़े आपका सही आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, जोंक किस अंग से श्वसन करती है? तो जोंक में किस अंग द्वारा श्वसन होता है? फुफ्फुस, त्वचा, गलफड़े या श्वास प्रणाल। तो इसमें सेकेंड ऑप्शन सही है, स्किन यानी त्वचा के द्वारा जोंक सांस कर सांस लेती है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से वक्षीय कंकाल का भाग है खोपड़ी, फीमर, पसली, श्रोणि मेखला। तो ये बच्चों वक्षीय कंकाल में ये थर्ड ऑप्शन आपका सही है, पसली ये भाग होता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, वन में सड़े गले मृत से अपना भोजन प्राप्त करने वाले प्राकृतिक आवासों को स्वच्छ करने का कार्य करता है जरख, भेड़िया, जंगली सुअर, सियार। तो ये जरख होता है जिसको हाइना भी कहते हैं, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, वायु उदाहरण है मिश्रण, लवण, अम्ल, क्षारक। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन मिश्रण। वायु क्या है? एक प्रकार का मिश्रण होता है। सत्रह नंबर, ठोस को गर्म करने पर वाष्प में बदल जाती है और वाष्प को ठंडा करने पर ठोस में बदल जाती है, तो यह क्रिया क्या कहलाती है? इसमें लिखा है उपरोक्त प्रक्रिया है।
तो कैसी प्रक्रिया है? अपकेंद्रण, ऊर्ध्वपातन, वाष्पीकरण या निस्यंदन। तो ये बच्चों है सेकंड ऑप्शन में सही जवाब, ऊर्ध्वपातन कहलाती है। जैसे कपूर, नौसादर, इसको अगर आप गर्म करेंगे तो गैस में परिवर्तित हो जाएगा और गैस को ठंडा करेंगे तो ठोस में परिवर्तित हो जाता है, यानी द्रव अवस्था में नहीं बदलता है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर, निम्नलिखित में से अस्थायी परिवर्तन है। तो अस्थायी जो परिवर्तन होते हैं वो भौतिक परिवर्तन होते हैं और जो रासायनिक परिवर्तन होते हैं वो स्थायी परिवर्तन होते हैं। तो इसमें आपको देखना है अस्थायी परिवर्तन कौन सा है। तो लोहे पर जंग लगना ये रासायनिक परिवर्तन है, दूध से दही बनना रासायनिक परिवर्तन है, टायर का जलना ये भी रासायनिक परिवर्तन है और बर्फ का पिघलना ये आपका भौतिक परिवर्तन है। तो यही आपका क्या हो जाएगा, अस्थायी परिवर्तन हो जाएगा, मतलब फोर्थ ऑप्शन आपका सही है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, लवण के जलीय विलयन विद्युत के होते हैं। तो लवण के जलीय विलयन जो होते हैं वो विद्युत के सुचालक होते हैं, कंडक्टर होते हैं। फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बीस नंबर, किस धातु का गलनांक बहुत कम होता है? फेरस, गैलियम, स्कैंडियम या फिर क्रोमियम। तो सही आंसर बच्चों है सेकंड ऑप्शन गैलियम। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, किस धातु को मिट्टी के तेल यानी केरोसिन में डुबोकर रखा जाता है? सोडियम, लोहा, टिन, मैग्नीशियम। तो सोडियम को मिट्टी के तेल में डुबोकर रखते हैं क्योंकि यह सर्वाधिक क्रियाशील धातु होती है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, संश्लेषित रेशे का उदाहरण है रुई, रबड़, गोंद या रेयान। तो रेयान बच्चों ये कृत्रिम रेशा है, मानव निर्मित रेशा है, इसी को संश्लेषित रेशा कहा जाता है। तेईस नंबर क्वेश्चन है, एक रासायनिक क्रिया दिखाई गई है सी ए सी ओ थ्री, अगर गर्म किया जाए तो कौन सा उत्पाद बनेगा? इसमें लिख रहा है कि उपरोक्त अभिक्रिया को पूर्ण करिए। तो इसमें आपका बच्चों फर्स्ट ऑप्शन बनेगा सी ए ओ यानी कैल्शियम ऑक्साइड बनेगा और सी ओ टू गैस निकल जाएगी। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। चौबीस नंबर है, रसोई के बर्तनों के हैंडल बनाने में सबसे उपयुक्त पदार्थ कौन सा है? पॉलीथीन, नायलॉन, पीवीसी, बैकेलाइट। तो बैकेलाइट से बच्चों जो है रसोई पर बर्तनों के हैंडल बनाए जाते हैं। फोर्थ ऑप्शन आपका सही है। पच्चीस नंबर, द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है? तो ये बच्चों है ब्रोमीन। ध्यान रखेंगे, द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु तो ये है बच्चों ब्रोमीन। अगर धातु की बात करेगा तो पारा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, पथमापी से मापन होता है दूरी, क्षेत्रफल, आयतन, चाल। तो पथमापी से दूरी का मापन होता है, फर्स्ट ऑप्शन आपका सही है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, नियत चाल से गति करने वाली वस्तु का दूरी समय ग्राफ निम्न में से कौन सा है? तो अगर नियत गति से चलेगा तो उसका जो समय और दूरी ग्राफ होता है वो एक सीधी रेखा में होता है। तो इसमें आपका सेकंड ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा।
अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, दाब का मात्रक है न्यूटन, केल्विन, पास्कल या जूल। तो दाब का मात्रक बच्चों पास्कल होता है और न्यूटन ये आपका बल का मात्रक होता है, केल्विन ताप का मात्रक है और कार्य तथा ऊर्जा का मात्रक जूल होता है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, इंद्रधनुष बनने की परिघटना क्या कहलाती है? परावर्तन, विसरण, पार्श्व परिवर्तन या विक्षेपण। तो सही आंसर बच्चों है फोर्थ ऑप्शन विक्षेपण, यानी इंद्रधनुष बनने की जो परिघटना है उसको विक्षेपण कहा जाता है। तीस नंबर क्वेश्चन, कार के पीछे के दृश्य को देखने के लिए किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? उत्तल दर्पण, समतल दर्पण, अवतल दर्पण या गोलीय दर्पण। तो ये बच्चों होता है उत्तल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, ऊर्जा का मात्रक है। तो अभी हमने आपको बताया था ऊर्जा का मात्रक जूल होता है। इसके अलावा कार्य का मात्रक भी आपका जूल ही होता है। किलोग्राम ये भार का मात्रक होता है, वाट शक्ति का मात्रक होता है, न्यूटन बल का मात्रक होता है। बत्तीस नंबर है, पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान क्या है? ऐसा वेग जिसके, जिस वेग से किसी वस्तु को ऊपर की तरफ फेंका जाए तो धरती पर वापस ना आए, तो वो होता है बच्चों पलायन वेग। तो ये होता है ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर प्रति सेकेंड। फोर्थ ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित पदार्थों में से किसका उपयोग थर्मामीटर में किया जाता है? तो थर्मामीटर में बच्चों पारे का इस्तेमाल होता है। फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, किस उपकरण में विद्युत ऊर्जा का ऊष्मा ऊर्जा में रूपांतरण होता है? यानी हम विद्युत ऊर्जा का ऊष्मीय ऊर्जा में रूपांतरण करते हैं, ऐसी युक्ति है बच्चों विद्युत हीटर। ये हीटर का इस्तेमाल करते हैं, इसमें विद्युत प्रवाहित करते हैं तो क्या होता है, ऊष्मा निकलती है, गर्म हो जाता है हीटर, तो क्या है ऊष्मीय ऊर्जा निकलती है। तो इसमें आपका थर्ड ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, भारत द्वारा अंतरिक्ष में भेजे गए प्रथम कृत्रिम उपग्रह का नाम क्या है? भास्कर फर्स्ट, कल्पना फर्स्ट, आर्यभट्ट या एल एस एल वी। तो इसमें आपका थर्ड ऑप्शन सही है, आर्यभट्ट जो था वो भारत का प्रथम कृत्रिम उपग्रह था। तो थर्ड ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों, इस प्रकार से ये रहे पैंतीस प्रश्न जो विज्ञान से संबंधित थे। इसी प्रकार से डेली आप सभी को क्लासेज उपलब्ध कराई जाएंगी, तो आप हमारे चैनल पर बने रहें। नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। प्यारे बच्चों, इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हम सारे करवा देंगे आप सभी को। इसके अलावा आप सभी लोग पुराने वीडियो जो भी अभी तक पढ़ाए जा चुके हैं उन सभी वीडियो को आप देख लीजिए। हर राज्य के लिए एक ही सिलेबस है, विज्ञान और सोशल साइंस, मैथ, और रीजनिंग के जो पोर्शंस हैं वो सभी आपके हर राज्य में उसी टाइप के आते हैं। एक दो क्वेश्चन जो अलग होते हैं उनको अलग से करा देंगे, बाकी आप लोग जो है प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। सब अलग-अलग विषय की अलग-अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। रीजनिंग को हमने अलग से पढ़ाया हुआ है और विज्ञान की प्लेलिस्ट अलग बनी है। जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे उनकी हमने अलग प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप लोग उनको जाकर पढ़ सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।